नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का है। स्वागत है आपका study iq education platform में। आज जुडिशरी की सीरीज में हम करने जा रहे हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट 1960 का Berubari Union Case. अब ये Berubari Union Case कई बार आप रेफरेंस में पढ़ चुके होंगे। preamble की बात करते हैं तो बेरुबारी का नाम आता है। कोई भी इस तरह की अगर हम कॉन्स्टिट्यूशनल जजमेंट की बात करते हैं जो आर्टिकल 1 से आर्टिकल 3 तक रिलेटेड है, तब भी इस केस का नाम आता है। तो चलिए देखते हैं क्या थे इसके फैक्ट्स और क्या थी हमारी ऐसी हिस्ट्री जिसकी वजह से ये केस सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा। अगर आप स्टेट जुडिशरी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इसके कोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हैं। कोर्सेज Prelims Mains दोनों को ध्यान रखते हुए डिजाइन किए गए हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए लिंक्स आप परचेज कर सकते हैं। साथ ही साथ study iq पे विभिन्न माध्यमों से हमसे जुड़ सकते हैं। मेरे जितने भी वीडियोस आते हैं इन सबके पीडीएफ आप मेरे Telegram channel at the rate Kapil live से डाउनलोड कर सकते हैं। आप मुझे at the rate Kapil Sikka Twitter handle पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए समझते हैं रे Berubari Union and others versus unknown, March 14 1960, final judgment Supreme Court of India की। ऐसा क्या हुआ था, इसके लिए हमें थोड़ी सी ब्रीफ हिस्ट्री में जाना होगा। आपको याद होगा थर्ड जून 1947 माउंटबेटन प्लान आता है, इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट जिसे हम कहते हैं। उसके बाद ये कह दिया जाता है कि एक टू नेशन थ्योरी पे भारत के दो हिस्से कर दिए जाएंगे, इंडिया को डिवाइड कर दिया जाएगा अमंग पाकिस्तान एंड इंडिया। अब पाकिस्तान के केस में प्रॉब्लम ये थी कि पाकिस्तान को क्या एरिया मिलेगा, इंडिया के केस में क्राइसिस ये थी कि इंडिया को क्या एरिया मिलेगा। जो मैप था वो उस दिन फाइनलाइज नहीं किया गया। उसके लिए एक सिरिल रेडक्लिफ करके एक सर्वेयर को बुलाया गया और उनसे ये कहा गया कि आपको अगले 5 हफ्ते में भारत और पाकिस्तान का विभाजन करना है। अब वो भी बड़े कंफ्यूज थे कि कैसे मैं इसका विभाजन करूं। तो उन्होंने प्रिंसिपल ऑफ मेजोरिटेरियनिज्म लगाया, देखा कि जिन पॉकेट्स में मुस्लिम पॉपुलेशन ज्यादा है उसे पाकिस्तान बना दिया, जिन एरियाज में हिंदू पॉपुलेशन ज्यादा है उसे हिंदुस्तान बना दिया। अब ऐसे में दो ऐसी पॉकेट्स निकली, ईस्ट पाकिस्तान जिसको हम कहते हैं ईस्ट बंगाल जिसको उस समय कहते थे, और साथ ही साथ वेस्ट पाकिस्तान जो उस समय वेस्ट पंजाब हुआ करता। तो इस तरह से पाकिस्तान जो है वो दो पार्ट्स उसको मिल गए और एक जो सेंट्रल पार्ट था वो इंडिया को मिल गया। अब प्रॉब्लम यहीं से शुरू हो गई कि ये जो जब रेडक्लिफ प्लान लिखा गया, जब ये सिरिल रेडक्लिफ ने कंप्लीट अवार्ड लिखा तो इसमें एक एरिया था जो कि मॉडर्न डे वेस्ट बंगाल में है, उसको लिखना भूल गए, बेरूबारी रीजन को लिखना भूल गए। पाकिस्तान ने इसका बेनिफिट लिया। पाकिस्तान ने देखा कि थाना बोर्डा एरिया जो है उसको तो मेंशन ही नहीं किया हुआ, तो बेरूबारी यूनियन का जो एनक्लेव 12 था पाकिस्तान ने उसको डिमांड करना शुरू कर दिया। साथ ही साथ कुछ और बाउंड्री डिस्प्यूट्स थे, क्योंकि बहुत ठीक से हमारा ये जो बाइफर्केशन है नहीं हो पाया था, डिवीजन नहीं हो पाया था। इसके लिए लॉर्ड बैगे ट्रिब्यूनल फिर से बिठाया गया 1948-49 में। बैगे ट्रिब्यूनल का जब फाइनली रिपोर्ट आती है 1950 में, पाकिस्तान ने उस ट्रिब्यूनल को भी कभी ऑब्जेक्ट नहीं किया, लेकिन पाकिस्तान ने 1952 से फिर से बेरूबारी की डिमांड करनी स्टार्ट कर दी। भारत ये कहता था बेरूबारी हमारा अपना हिस्सा है, पाकिस्तान कहता था ईस्ट पाकिस्तान का हिस्सा है। अब बेरूबारी की अगर आप बात पूछे तो बेरूबारी में हिंदू पॉपुलेशन ज्यादा थी। अब उस समय उस समय की बात है जब विधान चंद्र रॉय वेस्ट बंगाल के सीएम थे, एक नेहरू और नून के बीच में एग्रीमेंट हुआ। नेहरू जी हमारे यहाँ पे पीएम और नून साहब जो थे वो थे पीएम ऑफ पाकिस्तान। अब इन दोनों के बीच में एग्रीमेंट हो गया 1958 में। अब ये एग्रीमेंट के तहत ये कहा गया कि ठीक है, आप एक काम करो, बेरुबारी को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं, नॉर्दर्न बेरुबारी इंडिया रख लेगा, सदर्न बेरुबारी ईस्ट पाकिस्तान के साथ मर्ज कर दिया जाएगा। अब इसको लेकर बड़ी क्राइसिस हुई। विधान चंद्र रॉय ने भी कहा कि ये गलत बात है, उन्होंने इस पाकिस्तान की लीगल डिमांड को नकार दिया। साथ ही साथ अगर आप बात करेंगे बेरुबारी में रहने वाले हिंदुओं की, तो उन्होंने 12,000 लोगों ने अपनी फिंगर्स कट कर ली और उन्होंने लिखा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को कि ये हमारे साथ गलत हो रहा है। इनफैक्ट कहा जाता है, बड़ा फेमस बात थी कि अमरा रक्ता देबो पर प्राण देबो, ठीक है, हम यहाँ ब्लड देने को तैयार हैं, जान देने को तैयार हैं, पर बेरुबारी नहीं देंगे, ठीक है, तो बेरुबारी देबो ना। तो ये बड़ी एक विचित्र बात थी कि पार्लियामेंट ने पूछा भी नहीं अपने लोगों से कि क्या बेरुबारी दे देना चाहिए, और बेरुबारी के लोग कह रहे हैं कि हम तो भारत का पार्ट है, हम कैसे पाकिस्तान का पार्ट बन जाए। क्राइसिस चलती रही, लंबी चलती रही। नेहरू नून एग्रीमेंट हो चुका था। नेहरू नून एग्रीमेंट के बाद ये डिसाइड किया जा चुका था कि जो टेरिटरी है वो एक्सचेंज कर ली जाएगी। भारत अपनी कोई भी हिस्सा पाकिस्तान को तभी देगा जब उतने बदले का हिस्सा हमें मिलेगा। मतलब हम किसी भी तरह से टेरिटोरियल लॉस नहीं देखेंगे, एनक्लेव्स को इक्वली डिवाइड कर दिया जाएगा। अगर 10 एनक्लेव उन्होंने हमें दिए तो हम भी बदले में 10 एनक्लेव लौटा देंगे। तो इस तरह से टेरिटोरियल इंटीग्रिटी का लॉस नहीं होगा। बेरुबारी यूनियन को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाएगा। अब ये आप देख सकते हैं कि इस तरफ बेरुबारी यूनियन है, 1971 के बाद ये इंडिया को फिर से वापस मिल गया और फाइनली मतलब ये कभी इफेक्ट आया नहीं, इंप्लीमेंट हुआ नहीं और ये भारत के ही एक हिस्सा है। इसी के साथ साथ आप यहाँ देख पा रहे हैं तीन बीघा कॉरिडोर भी काफी फेमस है, वो एक अलग विषय, अलग वीडियो का चर्चा है। अब यहाँ पे बात यह आती है कि फाइनली प्रेसिडेंट को बीच में आना पड़ा। अब भारत के जो प्रेसिडेंट हैं उनके पास एक पावर दी गई है आर्टिकल 143 की। एक बार आर्टिकल 143 देखते हैं क्या कहता है। आर्टिकल 143 कहता है कि प्रेसिडेंट के पास पावर है किसी भी लीगल मैटर में सुप्रीम कोर्ट को कंसल्ट करने की। सुप्रीम कोर्ट अपनी ओपिनियन एक प्रॉपर 5 जज की बेंच बिठा के उस मैटर पे डिस्कस करके अपनी ओपिनियन प्रेसिडेंट को दे भी सकते हैं, डिनाई कर भी सकते हैं। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने प्रेसिडेंशियल रेफरेंस अंडर आर्टिकल 143 में कुछ questions supreme court of India को भेजे। पहली चीज यहाँ पे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का ये कहना था कि क्या बेरुबारी यूनियन के एग्रीमेंट को करने के लिए एक लेजिस्लेटिव एक्शन नेसेसरी है? सरकार ने खुद से डिसाइड कर लिया, क्या पार्लियामेंट को आप पूछना जरूरी नहीं है? क्वेश्चन नंबर 1। अगर पार्लियामेंट का पूछना जरूरी है तो क्या आर्टिकल 3 में एक लॉ पास किया जा सकता है? अगर आर्टिकल 3 में लॉ अपने आप में पूरी कंप्लीट नहीं है तो क्या आर्टिकल 368 में कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करना पड़ेगा बेरुबारी यूनियन को सिसीड करने के लिए, पाकिस्तान को देने के लिए? आपका क्या मानना है? ठीक है, तो इस तरह से 3 सवाल भेजे गए। कोर्ट ने कोर्ट बैठा, कोर्ट ने चर्चा करी, बात करी और आर्टिकल थ्री पे कोर्ट ने एक जजमेंट दी। पहले हम ये समझ लेते हैं आर्टिकल थ्री क्या कहता है। आर्टिकल थ्री बात करता है कि यहाँ पे पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो नए स्टेट्स बना सकती है, एरिया स्टेट्स का कम कर सकती है, बाउंड्री ऑल्टर कर सकती है, लेकिन कहीं भी ये नहीं मेंशन कि वो अपना कोई भी पार्ट किसी और को दे सकती है, किसी और कंट्री को दे सकती है। इसी तरह से आर्टिकल वन क्लॉज थ्री का सी भी यही कहता है कि इंडिया अपने बाउंड, अपने एरिया को एड ऑन कर सकती है, लेकिन कम नहीं कर सकती। ऐसी कोई पावर पार्लियामेंट के पास नहीं है। अब जब ये मैटर सुप्रीम कोर्ट पहुंचा तो सरकार की क्या दलील थी, आर्ग्यूमेंट था, गवर्नमेंट ने कोर्ट में यह कहा कि हम कोई भी लैंड को सेसेशन नहीं कर रहे, मतलब अपना कोई हिस्सा नहीं दे रहे, हम तो एक्सचेंज कर रहे हैं, जितना लैंड हम दे रहे हैं उतने ही लैंड हम ले रहे हैं। मतलब अगर एक हजार स्क्वायर किलोमीटर की लैंड हमने पाकिस्तान, पाकिस्तान को दे दी तो पाकिस्तान भी बदले में हमें कहीं और एक हजार स्क्वायर मीटर की लैंड दे रहा है, स्क्वायर किलोमीटर की। इसलिए ऐसा कोई बाउंड्री का यहाँ पे सेसेशन नहीं हो रहा, मियर एक बाउंड्री डिस्प्यूट को हम, एक लॉन्ग स्टैंडिंग बाउंड्री डिस्प्यूट चलता जा रहा है, हम बस उसको सॉल्व कर रहे हैं। इसलिए इसके लिए कोई भी लेजिस्लेटिव इंटरवेंशन की जरूरत नहीं है, मतलब इसके लिए हमें कोई भी लॉ लाने की जरूरत नहीं है, पार्लियामेंट से पूछने की जरूरत नहीं है। अब इसी के साथ साथ कुछ और लोग जिन्होंने पिटीशन फाइल किया था, उन्होंने क्या कहा कि पहली बात कि प्रियम्बल में वर्ड है यूनिटी, और भारत सरकार के पास, पार्लियामेंट के पास ऐसी कोई पावर नहीं है कि वो भारत की टेरिटरी को खत्म कर सके, सॉवरेनिटी ट्रांसफर कर सके। अगर हम अपनी लैंड पाकिस्तान को दे रहे हैं तो हम अपनी सॉवरेनिटी ट्रांसफर कर रहे हैं। तो यहाँ पे टर्म है सॉवरेनिटी, preamble में मेंशन है कि सॉवरेन रहेगा भारत, तो इस हिसाब से पार्लियामेंट अपनी सॉवरेनिटी का ब्रीच नहीं कर सकती, यूनिटी बना के रखेगी। तो ये चीज कहा गई कि preamble में लिखा है कि पार्लियामेंट के पास ऐसी कोई पावर नहीं है। दूसरी बात यह भी कहा गया कि आर्टिकल वन क्लॉज थ्री पॉइंट सी में क्लियर मेंशन है कि भारत सिर्फ टेरिटरीज एक्वायर कर सकता है, नई नई टेरिटरीज एड ऑन कर सकता है, पाकिस्तान ले लो पूरा, लेकिन पाकिस्तान को कुछ नहीं दो, तो कोई टेरिटरी सीड नहीं की जा सकती। ये दो गवर्नमेंट के अगेंस्ट कंटेंशंस, आर्ग्यूमेंट्स रखे गए। अब कोर्ट ने आर्टिकल वन को ठीक से पढ़ा, आर्टिकल थ्री को ठीक से पढ़ा और कोर्ट इसी जजमेंट पे आया। सबसे पहली बात कोर्ट ने यह कहा कि देखो preamble वाली बात तो यहां पे मत लाओ, क्योंकि preamble जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं है। preamble से हम इस बात को नहीं समझेंगे कि पार्लियामेंट किसी भी एरिया को सिसीड कर सकती है या नहीं कर सकती। preamble का इस चर्चा का और इस जजमेंट का मैटर ऑफ लॉ नहीं है। लेकिन हां, आर्टिकल वन थ्री सी में जरूर हम देखेंगे, वहां क्लियर मेंशन है कि government of India territory annex कर सकती है, एक्वायर कर सकती है, पर अपनी कोई टेरिटरी नहीं देगी।
लेकिन एक चीज और है कि पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो आर्टिकल 368 में आर्टिकल 1 को अमेंड कर सकती है, 368 के थ्रू आर्टिकल 1 को अमेंड कर सकती है और फिर कुछ टेरिटरी पाकिस्तान को दे सकती है। तो मतलब यहाँ पे ये कह दिया गया कि पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो सेसेशन कर सकती है टेरिटरी का, प्रोवाइडेड उसको कॉन्स्टिट्यूशन में एक अमेंडमेंट लाना पड़ेगा। अब साथ ही साथ ये अमेंडमेंट जो है, इसी अमेंडमेंट के थ्रू आप शेड्यूल 1 में अमेंडमेंट लाइए, आर्टिकल 1 की डेफिनेशन को चेंज कीजिए, आर्टिकल 1 के मैटर को चेंज कीजिए, फिर आपको जितना लैंड पाकिस्तान को देना आप दे दीजिए, बिना आप पार्लियामेंट्री अप्रूवल के कोई भी अग्रीमेंट को नहीं कर सकते। यानी जो नेहरू नून एग्रीमेंट हुआ था वो सब्जेक्ट टू पार्लियामेंट्स अप्रूवल है। नेहरू नून एग्रीमेंट को आपको पार्लियामेंट से अप्रूव करवाना होगा। पार्लियामेंट में मेजोरिटी जब तक वोट नहीं करेगी कि हाँ हम बेरूबारी यूनियन को ट्रांसफर कर देते हैं पाकिस्तान को, बेरूबारी यूनियन बिना आर्टिकल 368 के अमेंडमेंट के ट्रांसफर नहीं किया जाएगा। अब फाइनली इस जजमेंट का इंपैक्ट ये देखा गया कि गवर्नमेंट को, पार्लियामेंट को एक नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट लाना पड़ा 1960 में, जिसमें उन्होंने शेड्यूल 1 को अमेंड किया। साथ ही साथ उसकी वजह से नेहरू नून एग्रीमेंट को फाइनली इंप्लीमेंट किया गया और कुछ एरिया जो है जिसको हम कहते हैं बेरूबारी यूनियन, उसको ट्रांसफर करने की बात हुई ईस्ट पाकिस्तान को। ये बहुत लंबा नहीं चला, 1971 में वॉर हो गई थी, ईस्ट पाकिस्तान का वजूद खत्म हो गया, बांग्लादेश बन गया, बांग्लादेश का इंडिया के साथ एक पैक्ट हो गया जिसमें हमने एनक्लेव्स को फाइनली अब तक 100 अमेंडमेंट तक एक्सचेंज हम करते रहे हैं। तो यही सारी चीजें हुई थी बेरूबारी यूनियन में। और कहा जाता है सारी प्रोटेस्ट के बाद भी जो नेहरू नून एग्रीमेंट था वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बहुत ज्यादा हेलबेंट थी इंप्लीमेंट करने के लिए, और जिसको कितनी बार क्रिटिसाइज भी किया गया है। तो आशा करता हूँ इस तरह के टॉपिक्स आपको अच्छे लगे होंगे, इस तरह के और केस लॉज में लाता रहूंगा। हमारी UPSC IAS के प्री कम मेंस के स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल हैं, फ्लैट 50% डिस्काउंट पे हैं। studyiq.com से परचेज कर सकते हैं, हमारी ऐप से आप इसको परचेज कर सकते हैं। मिलते हैं अगले किसी सेशन में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.